वेल्कम बैक टू माई यूटूब चैनल एक्सल इन्फो टेक में आपका स्वागत है मैं हूँ विनोद और आज का हमारा टॉपिक है कि आप टैली के अंदर प्राइमरी ग्रूप और सब प्राइमरी ग्रूप के इस तरह से क्रियेट कर सकते हैं इसके लिए जाना होगा आपको create option पे create पे जाने के बाद यहाँ पर आपको select करना होगा group ग्रूप select करने के बाद आप जिस भी नाम से प्राइमरी ग्रूप create करना चाहते हैं वो नाम आपको type करना होगा तो हम यहाँ पर type कर लेते हैं like Aditya Corporation हम Aditya Corporation के नाम से एक प्राइमरी group तयार कर रहे हैं वो है क्या चीज़ तो इसके लिए आपको बताना होगा वो कोई assets है expense है income या लाबिल्टी है तो हम इसे ले लेते हैं under of assets और इसके बाद आपको enter enter करके इसको save कर देना होगा अब बात करते हैं sub primary group की कि sub primary group किस तरह से आप create कर सकते हैं इसके लिए आप example क के लिए यहां पर लिख दीजिए जैसे कमल industries कमल industries है कौन तो हम इसे under of डाल देंगे जो हमने अभी primary group तयार किया था यानि जितने भी यह primary group आपके सामने नजर आ रहे हैं by default tally के अंदर 28 primary group होते हैं इसके अलावा आप जितने भी create करना चाहो वो create कर सकते हो तो इसे हम under of द प्राइमरी group देखना है कि यह primary group कहां पर दिखाई देता है तो इसके लिए आपको sicap करके पीछे जाना है पीछे जाने की यहााँ पर option आता है आपका chart of account काயा पर आपको click करने के बाद यहां पर आप click करने के बाद आपको आपको जाना होगा group वाले option पर आपको जाने के पाइद आपके सामने जितने भी groups बने हुए हैं वो सारे के सारे आपके सामने शो हो जाएंगे जिसमें कि हमने आदित्या Corporation के नाम से primary group तियार किया था और सब primary group जो था वो हमारा कमल इंडस्टी था जो इसके जस नीचे show up हो रहा है इसके बाद अगर आप इसके अंदर कुछ changes करना चाहते हैं या आप इसे delete करना चाहते हैं तो इसके लिए जाना होगा आपको अल्टर वाले option पर जाने के बाद यहाँ पर select करना होगा आपको group group slack करने के बाद जिस group के अंदर आप changes करना चाहते हैं उसको slack करना होगा और यहाँ पर आप जो भी change करना चाहिए वो change करके save कर सकते हैं तो यह था हमारा telly prime के अंदर आप किस तरह से group create कर सकते हैं सब group create कर सकते हैं और इसके अंदर changes कर सकते हैं अगर वीडियो आपको पसं झाल